वाकी मंदिर परिसर के एक खेत में 50 सागवान पेड़ों की अवैध तरीके से कटाई की गई। इस घटना से सावनेर तहसीलदार और खापा के रेंजर इनके कामकाजों पर सवाल खड़े हो उठे हैं। इस घटना से खलबली मची हुई है। पेश है हमारे संवाददाता संजय मिरे इनकी वाकी परिसर से ये खास रिपोर्ट। वाकी परिसर के एक खेत में अवैध तरीके से सत्तर सागवान पेड़ों की कटाई की गई। इस घटना से भ्रष्टाचार किस हद तक बढ़ रहा है, इसका अंदाजा आप लगा सकते हो। INBCN की टीम को इस घटना की भनक लगते ही INBCN टीम जंगल एरिया से आगे आगे बढ़ रहा था। जिधर भी नजर जाती हर तरफ सागवान के बड़े बड़े पेड़ दिखाई दे रहे थे, तो वही सत्तर काटे गए पेड़ जमींदोज हुए थे। अवैध तरीके से बिना किसी प्रशासन की परमिशन से किए गए इस अवैध कटाई को लेकर वन विभाग, सावनेर तहसीलदार, खापा के रेंजर आदि के कामकाजों पर प्रश्न चिन्ह सा लग गया है। क्या सत्तर सागवान पेड़ों की अवैध कटाई करने वाले ठेकेदार पर कानूनी कार्रवाई होगी या नहीं, ये तो देखना होगा। इस अवैध कत्ल को लेकर एक नौजवान व्यक्ति ने INBCN के समक्ष जानकारी दी है।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में INBCN की टीम nagpur के 44 किलोमीटर दूरी पर आने वाले वाकी दरबार के उस परिसर के पीछे में है, जहां पर आप देख सकते हैं कि अवैध तरीके से यहां पे बड़े पैमाने पर 70 पेड़ सागवानों की कटाई की गई है, जो कि पूरी तरह से इलीगल है। इसके लिए ना तो किसी की परमिशन ली गई है, ना किसी रेंजर से एनओसी ली गई है। ऐसे में ये जो कामकाज हो रहे हैं इसके ऊपर में कई सवाल या निशान, अ, प्रश्न चिन्ह से लग चुके हैं और ऐसा ही होता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब जंगल पूरी तरह से नष्ट हो गए, जिसके चलते नेचर को बहुत बड़ा खतरा बन सकता है। मैं थोड़ा हमारे कैमरा पर्सन, अ, मोहट जी से कहूँगा, मोहट जी आप थोड़ा पैन करके बताइए कि देखिए किस तरह से ये जो पेड़ जो दिखाई दे रहे हैं, लगभग ये 20 फीट, 20-22 फीट के आसपास में ये पेड़ है, अ, जो कटाई की गई है। और, अ, ये आप देख सकते हैं कि ये वही पेड़ था, ऐसे तकरीबन 70 सागवान के पेड़ अ, जहाँ से ये काटा गया है। काटने के पूर्व में जब एनओसी तहसीलदार यहाँ के जो खापा के रेंजर्स हैं उनको देते हैं, और ये जो, ये जो पोर्शन दिखाई देता है यहाँ पे पर्टिकुलर एक नंबरिंग की जाती है काटने की अनुमति जब देते हैं तब, लेकिन ऐसा नहीं किया गया है। और सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार ऐसा भी पता चला है कि ये जो पूरा परिसर जो दिखाई दे रहा है ये खेती का परिसर है और इसके जो खेती मा-, मालिक जो है वे कहीं उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। ऐसे में यहाँ पे जिस तरह से ये जो बड़े पैमाने पर 70 पेड़ जो काटे गए हैं, अ, वो अपने आप में बहुत ही एक चिंता का विषय है। और ख़ास बात यह है कि तस्करों का काम यहाँ पे लगातार जारी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उधर में भी कुछ लोग, अ, पेड़ का उन्होंने काटा हुआ है। और मैं ये बता देना चाहता हूँ कि ये जो पेड़ आप देख रहे हो ये तकरीबन 10 साल के आसपास का ये पेड़ है, क्योंकि सागवान हो चाहे चंदन हो ये ऐसे जो महत्वपूर्ण जो पेड़ होते हैं इनकी बहुत ज़्यादा कीमत होती है और तस्कर पूरी तरह से वाकई दरबार के पीछे में आने वाले इस सब परिक्षेत्र में पूरी तरह से तैयार है और जो इलीगल काम कर रहे हैं। इस समय में हमारे साथ में कुछ ऐसे भी लोग हैं, आइए उनसे जानना चाहेंगे। सर, आप बताइए कि जिस तरह से ये जो कामकाज किया गया है और सत्तर पेड़ों को जो धराशायी जो किया, ज़मींदोज जो किया गया है, क्या कहना चाहूँगी, ये कितना उचित है?
नहीं, सागौन का पेड़, सागौन के पेड़ काटने के लिए सबसे पहले तहसीलदार की परमिशन लेनी चाहिए। उसके बाद में रेंजर जो खापा के अंतर्गत आता है, खापा की परमिशन लगेगी। उसके बाद में फिर कहीं जाकर इस पर नंबरिंग होती है और वो नंबरिंग को चेक करने के लिए रेंजर आते हैं। उस पर उसकी गोलाई नापी जाती है कि इसकी गोलाई कितनी है, क्योंकि गोलाई के हिसाब से वो उसकी बिक्री होती है। ऐसा ना करते हुए ये माफिया लोगों ने उसको वो काटा है पेड़ को अनलीगल तरीके से, जो गैर कानूनन है, और इसकी मैं चाहूँगा कि सख्त से सख्त जांच होनी चाहिए।
तो सख्त से सख्त कार्रवाई हो, ऐसा यहाँ के कुछ युवाओं का ये कहना है। लेकिन एक बात बता दूं कि आए दिन जिस प्रकार से ये जो कामकाज हो रहे हैं, इसमें कहीं ना कहीं सरकार की अनदेखी तो ज़रूर दिखती है और सरकार के साथ साथ जो वन विभाग के अधिकारी हो या फिर मंत्री हो, क्या इनके कानों तक ये बात नहीं पहुँची है क्या? ये भी एक सोचने वाली बात है। और इसी वाकी के परिसर में यहाँ पुलिस थाना भी आता है, वहाँ के जो पिया है या वहाँ के जो ए सी पी है, डी सी पी इस क्षेत्र के है, इस परिक्षेत्र के, क्या उनके कानों तक ये बात नहीं अभी तक पहुंची है क्या? ये भी एक सवाल है। कहने का तात्पर्य यह है कि जब इतनी बड़ी वारदात हो रही है तो सबकी आंखें आखिरकार कैसे बंद है? और जिस तरह से ये जो कामकाज हो रहा है, कहीं ना कहीं नेचर से खिलवाड़ है और इसीलिए जो आपदा विपदा जो आती है इसी की वजह से आती है। अब क्योंकि हमारा देश जो है, चाहे जंगल हो, पहाड़ी हो, समंदर हो या बड़े-बड़े पर्वत हो या ऐसे सागवान के पेड़ से बना जंगल क्यों न हो, यही हमारी सही संपत्ति है। मगर अफसोस कि इस ओर ना वन विभाग का ध्यान है, ना किसी मंत्री का ध्यान है, ना किसी थानेदार का ध्यान है, ना किसी तहसीलदार का ध्यान है, क्योंकि सबकी लिप्तता कहीं ना कहीं इसमें आ रही है, क्योंकि धुआं वही उठता है जहां अंगार लगी हुई होती है। वाकी परिसर से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मिरे, INBCN news nagpur.